पद्मवद देखने के बाद संजय लीला भनसाली को ओपन लेटर लिखना स्वरा भासकर को शायद पढ़ रहा है महंगा स्वरा के ओपन लेटर के साथ शुरू हुई कॉंट्रिवर्सी अभी पूरी तरह खत्म भी नहीं हुई थी कि स्वरा के सामने आ गई एक नई मुसीबत सॉर्सिस की माने तो स्वरा की पी आर कंपनी ने छोड़ दिया है स्वरा का साथ अपारेंटली स्वरा का फिल्मेकर संजय लीला भनसाली को लेटर लिखना didn't go down well with her publicist क्योंकि यही publicist handle करते हैं संजय लीला भनसाली के professional matters को सोर्सिस की माने तो इस incident के बाद स्वरा और उनकी publicist के बीच भी हुआ था major fallout and then things went up to such an extent that the publicist has now stopped handling स्वरा's PR account those who tuned in late, स्वरा ने अपने letter में संजय लीला भनसाली की पदमावत को प्रेज करने के साथ ही यह भी लिखा था कि भनसाली के फिल्म में ग्लॉरिफाइ किया गया है सती और जोहर को और साथ ही लिखा था that she felt reduced to a vagina after watching the film इसके बाद जहां संजय लीला भनसाली ने तो स्वरा के letter पर react नहीं किया लेकिन कुछ celebrities ने स्वरा को support किया तो कुछ celebs नजराय completely disagree with her point वेल इसके बाद स्वरा ने अपने open letter के बारे में एक event पर बात की और रखी अपनी बात I think that my letter is a very polite letter I have the right to respond and ask the questions that I want to ask of the filmmaker 440 word letter, that's how many words that letter was, the only word we can remember is vagina जहां स्वरा अपनी तरफ से इस controversy को खतम करने के लिए कर चुकी है हर कोशिश, वहीं लगता है कि स्वरा की मुश्किले इतनी जल्दी खतम नहीं होने वाली Let's see now when and who will extend an olive branch to स्वरा For Sandesh Agate, Zoom, Mumbai